नमस्कार किसान साथियों, इंडियन टेकनिकल फार्मिंग चैनल में आज आपका स्वागत है, जहाँ पर बात होती है केवल और केवल किसान की, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेकनिकल फार्मी है और आज मैं आपके लिए खेती से जूड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कपास की विगयानिक खेती कब और कैसे करें जिससे की हमें फचल की अच्छी पैदावार वाच्छी इनकम प्रापत हूँ वा कपास की बिजाएगे समय क्वोन कून सी साथा नहीं रखे तिससे कि बिजगाओं कून ऑнос home per 37 तक हो जिससे कि हमें कम खर्च वा कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फ़सल गी पैदावार पराप्त हो जिससे कि हमें एक अच्छिम्ह कम पराप्त हो आज हम बात करते हैं कि कपास की विगानी खेत्टी करने का उप्यूकत समय कौन सा है कपास की खेत्टी करने के लिए खेत का सुनाओ कपास की खेत्टी करने के लिए मिट्टे की जांस कपास की विगानी खेत्टी करने के लिए पानी की जांस करवाना क्यों जरूरी है कपास की कपास की खत्ति के लिए बूमे की कैसी होनी चीए, कपास की खत्ति के लिए किस तरह खत्त की तैरी करे, कपास की खत्ति के लिए फसल पत्ति या फसल चकर, कपास की खत्ति करने के लिए किस परकार के बेज़ का चुनाव करे, कौन-कौन शी बेज़ की उन्नत किसमे है, बेज की मातरा कितनी जुरूरी है कुपास की विगयानी खित्ति के करने के लिए फसल की बॉआई का समय कुपास की विगयानी खित्ति करने के लिए जल्ड केट वर रोगा प्रबंदन क्यों जुरूरी है कुपास की विगयानी खित्ति के लिए कौन-कौन से सप्रे करे इस वीडिय वीडियो को अन्त तक जुरूर देखे ताकि आपको खेती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करना ताकि अन्ने की सनों को खेती से जुड़ी से भी जानकारी प भारत में कपास की खेती सर्दियों से चली आ रही है जिसका उलेक रिंग वेद भी मिलता है जो या दर साथ ता कि भारतियों का कपास से वस्तर बनाने का ज्यान प्राचेनकाल से ही रहा है भारत विश्चों का दूसरा सबसे बड़ा कपास पादक देश है जिसे पहले नंबर पर चीन आता है कपास में एक तरगा फल होता है जो बोल्स का लाती है यह चिकने और अड़े पीले रंगे होती है फल के अंदर बी जो कपास की रिश्चा होती है वहात्म कपास की खेती सबसे दिख महराश्टर मद्यपद्देश कुजात अंदर पद्देश वराजस्तान म के लिए नंबर एक प्यूकत समय नंबर दो कपास की खेती के लिए खेत का चुनाओ नंबर तीन मिट्टी की जांच नंबर च्यार पानी की जांच नंबर पांच कपास की खेती के लिए भूमी नंबर छे चलवायू नंबर साथ खेत की त्यारी नंबर आठ फसल पतिति या फसल चक्कर, नमबर 9, कपास की खेत्य के लिए बीजगा चुनाओ, बीजगी उनंत किस्मे, बीजगा उप्चार वे बीजगी मात्रा, नमबर 10, फसल की बिजाई या फसल की बुआई, नमबर 11, फसल की बुआई सिंचित्रों में, नमबर 12, खर्पतवर्ग की रोग्थाम, नमबर 13, तिस दिन बाद सिचाई, फिर निराई, फिर गुडाई, फिर तिस दिन बाद सिचाई, या फिर वर्षादारित, फिर खाद का परबंदन, फिर जल का परबंदन, फिर केट बारोग का परबंदन, मोनो, टाटा, आसाटा, इम्डे कलोराइड इत्यादिगा सपरे करे फल फूलों के वर्दे के लिए पलाइनो फिक्स कल्टार जैसे टोनिक का ही इस्तेमाल करें फिर चुनाई नमबर एक उप्योकत समय कपास की विजाई का उप्योकत समय अपरेल वा मैंना होता है बजार में कपास की बहुत से वराइटि अपलक्ड होती है अपरेल मैने में विजाई के लिए गयत्य वराइटि वपंदरा मैं के बाद हम पच्छेती वराइटि का ही चुनाव करते हैं नमबर दो खेत का चुनाव इसके बाद हम कपास की विजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में सरसों की विजाई की थी तो सरसों के फनों को रोटा वैटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सरसों के फन ने अच्छी त परफ़्त होच chili नंबरटिनमिट्टीं की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवाल ले जिससे मिंजा पताचल जाता हैं मिट्टी में किन-किन पॉस्टत्तों की कमी हैं और खेत की मिट्टी किन-किन फचलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फचले उगाई जा सकती है। गेहूं, चन्ना, अरहर, सरसो, राया, बर्सीन, गन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास, त्यादी मिट्टे के जांच से हमें यह पता जाता है कि इसका पियेच मान कितना है पाने की जांच अगर आप फसल की विज़ाई के लिए नैरी पानी का इस्तेमाल करते हो तो यह ऐसे भी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकूर्ण सोपर तिस्थ तक हो जाता है अगर आप टिवल के पानी से फसलों की विज़ाई करते हो तो आप इस टिवल के पानी की जांच करवा ले अगर टिवल का पानी पीने में मिठा है ज़्यादा है तो इसमें बीज कांकूर्ण से तरिक्के से नहीं हो पाता इसलिए पानी की जांच करवाना बहुत जरूरी है खेत की तैरिवा गुबर की खात अगर आप खेत में गुबर की खात गाश्तियमाल करते हो तो आठ से दस ट्रोल ये एक एंगर के लिए प्रियापत रहती है कुबर की खात जमीन में अच्छी तरह बिखेर कर जमीन को सम्दल कर देना चाहिए शिचाई बत्तर जुताई के ल्टिवेटर स्वागा अब आप खेत को अच्छी तरह से शिचाई कर दे जमीन के बत्तर आताए ऐरो की खेत के अच्छी तरह एक दो बार जुताई कर दे और फिर आप के इ्ल्टिवेटर स्वागा की शाथा से जमीन को सम्दल कर दे पास की खेतिये के लिए बुमी छीचाई के लिए सब्से शुरूत माना गया है बुलूई जमीन सारी है भूमियों और कंकड़ से बुरियों जमीन पर कपास की खेती निकी जा सकती है भूमिय की तैरिक करते हैं सबसे पहले खेत की जुताई लगवग 25 संटीमेटर गहरी करनी चीए जुर्त के अनुशार दुबारत दो से तीन बार देशी हल चला कर खेत की जुदाई कर दे और फिर उससे बुरबुरा कर फिर से भूमिय को समतल भूमिय बना देना चीए जल्वाईयू कपास की केती में जमाओ के लिए मिनिमम 16 डेगरी तक का तंपरेचर होना चीए फसर के विकास के टाइम लगबग 21-89 डेगरी तक की तंपरेचयर गया सकता पढ़ती है कपास की खेती के लिए खेत की त्याहिए गुबर की खात अगर आप खेत में गुबर की खात का इस्तिमाल करते हो तो दो आट से दस ट्रोली एक एंकट के लिए प्रयापत रहती है गुबर की खाथ को जमीन में अच्छी तरह बिखेक कर जमीन को समतल कर देना चाहिए अगर आप जमीन की घैरी जुताई करते हैं तो दो से तीन बर देशी हल से दो से तीन गहरी जुताई करते फिर आप जमीन को समतल करते हैं फचल पद्रति या फचल चकर फचल चकर एक ऐसी पनाड़ी है जिसमें फचलों को इसकर में बोया जाता है जिससे कि उसकी मर्दा के उरकता सकती बनी रहे एक सपल उत्पादन के लिए उत्तर किसी खेत में फचलों को अदल बदल कर या एरफेर कर बोना फचल चकर कहलता है ऐसा करना से मर्दा की उरकता सकती बनी रहती है और पैदावार अच्छी होती है किसी शेत्र की भूमी जल्वाईयों एउम अन्य वात्ता वनियक कार्पों के दार पर विविन फचल चकर अप पुमनी बुमी से अधिक से अधिक आतिकल आप कमा सकता है। महारे देश में फचल को उतपादन को बढ़ावा देने के लिए विविन फशकर के फचल चक्र की कई परणाडिया विचलिता है। फसल चक्रों के संक्यात तीन होती है, एक वर्षिय फसल चक्र, दो वर्षिय फसल चक्र, फसल चक्र के मुख्य परकार, खरीब की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल चक्र, रवी की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल चक्र, जायद की फसलों में अपनाय जाने वाले फसल फसल चक्कर के सिधांत उतले जड़ वाली फसलों के बाद गैरी जड़ वाली फसलों को गाना चीए, देख खाद के आउसकता वाली फसलों के बाद कम जल के आउसकता वाली फसलों को गाना चीए, फलीदार फसलों के बाद एफलीदार फसलों को गाना चीए, कर्शी साधनों प्योग समता पुरूप डंग से करना चीए बूमे कटाओ से फ्रवाई छेतरों में फसल चक्र में आचा दित फसलों का सवावेश होना चीए फसल चक्र के लाब मर्दा के उरकता सक्ति में वर्द्य होती है थता मर्दा के बहुतिक रसानिक पता जविगों में सुभार होता है सगन फसल चक्र को अपनाने से बूमी में जवां स्पदार की मातरा में वर्द्य होती है उचित फसल्चक्र को पनाने से भूमी में पनबने वाले विविन विवारियों के प्रवाव में कमी आती है। फसल्चक्र पनाने से किटो थता कर पतवारों पर बिन्यंतर तुद। एक उत्तम फसल्चक्र की निमलिक त्विसेस्ता हैं होती है। एक उत्तम फसल्चकर परती काई सथर फल में अधिकार्थिक लाप देता है करशी पर उपलत करशी सम्रिक के कारियों को उच्छित प्रकार से वित्रण रहता है एक पसल्चकर से उन्हें वर्स भर लगाता रोग सकार उपलत होता रहता है बुम्मी की किसम दरातल थता इसके प्रियोग को ध्यान में रखकर फसलों का समावे एक अच्छे फसल चक्र की मुक्य विसे इस्ताइं होती है। फसल चक्र में दलनी फसलों को समलित करना चाहिए जिसे भूमी में नाइट्रोजन तता जुआंस बदातों की वर्द्धी होती है। ऐसी फसलों को गवाना चाहिए जिसके फसलों के रोग तताउन में लगने वाले किड़ों आधी पर प्रभावशाली निंतर सम्भाव होशके। फसल चक्र में देकलाब देने वाली फसलों का समावे इस करना चाहिए। जिन चेतरों में मर्दा कटाओ की समस्या होती है, वहां पर आचा धन फसलों को गवाना चाहिए। इन फसलों की भूप रिक्सें समद्धी आप सकता हैं कम से कम होनी चाहिए। पर चेतर पर गई जड़वारी थता उतली जड़वारी फसलों का समावे इस फसल चक्र में करना चाहिए। परसों को चारक या परती के लिए चारे बारी फसलों को समरित करना भी आप सकूरता है। कपास की खेती के लिए बीजगा चुनाओ बीजगी किसम या वराइटी बीजगा उपचार था बीजगी मातरा हमें अपने खेत में फसल की बजाई करते समय ऐसे बीजगा चुनाओ करते हैं जो अपने छेतर या एरिया के साब से ठीक हो बीजगा चुनाओ करते समय हमें मिट स्मय वधानी के उनुशारी वीस का चुनाव करना होता है क्योंकि 2 मिट मिटिन के लिए लग रहती लेए, अलग लग वरायथिया आती है, विष piş वरायटी में एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता जो हमारी शेत्र वा जमीन वा पानी के सहाब से ज्यादा उत्पातन देती हो में एक ऐसी कंपनी के बीज का चुनाओ करना होता जो कंपनी से कार के द्वारा रेजिस्टर्ड हो जैसे राशी यूस इत्यादी बीज करित्ते समय बीज का पक्काबिल अबस्चे लेना चीए जिसे की बीज के डुपलिकेट होने के चांज कम होते हो बीज का चुनाओ हम बीमारी की रोक्ताम के लिए हम बीज का उपचार करते हैं जिसे हम अफायार भी करते हैं जिसे हम फंगिजकों पिंख को फंगिजकों दोयों से मुद्जध करते हैं सबसे पहले हम बीज को फंगिजकों कि रोखथम के छोमलहने हैं ीज की मात्रह हैं का पास की विजय के लिए एक हित में दो packard की विजय करते हैं विजय अब मअप मशीन की साथा से खात वह बीज की वुआई एकसाथ कर सकते हो मैं बीज की विजय सुभै आहिसाम की समय ही करने चीए बिजाए के समय में लाइन से लाइन की दूरी 3.5 ए Begin 2 की की घराई 8 से 10 cm रखने है। बिजाए के समय बीज गिली मिट्टी में ही ड़लना चीह ए इसके उपर 5 से 6 cm जमीन की पर चट जानी है। अगर आप फसल की विजाई नेरी पानी से करते हो तो इसे हम शिचित शितर करते हैं अगर आप वर्षादारी शितरों में कपास की खेती करते हो तो इसे हम कपास की खेती शितर दोनों शितरों में की जाती है शिचिचे 3 में इसका उत्पादन ज़्यादा होता है ऐसे शिचे 3 में इसका उत्पादन कम होता है यह वर्षा पर निर्बर करता है खर्पतवार की रोक थाम के लिए शप्रे करते हो तो पैंडा में लिथ्यां 30% EC का बिजाई के तुन्त बाद शिटकाओ कर दे इससे खर्पतवार नहीं उगेगे खर्पतवार के लिए पैंडा में लिथ्यां 30% EC को 500 mm द्वाई को 200 लेटर पानी में गोल बनाकर एक अंकड में इसका सप्रे कर दे सप्रे के समय खेत में नमी होना बहुत जरूरी है कपास की विजाई के 30 दिन बाद कपास की फसल सिचाई के योग्या हो जाती है अब आप खेत की अलकी सिचाई कर सकते हो कपास की विजाई के 30 दिन बाद खेत में खर्पतवार भी उगने शुरू हो जाती है सिचाई के पुरुत बाद आप खेत की निराइवा कुडाई कर दे सिचाई के बाद जमीन के बत्तराते ही आप खेत में खात की विजाई कर दे एक अंकड के लिए 30 किलो डेपी, 20 किलो पोटास वा 15-20 किलो यूरिया की आप विजाई कर सकते हो इसके 30 दिन बाद फिर आप खेत की शिचाई कर देओं या फिर आप वर्षा हो जाए तो खेत की शिचाई नहा करें जल परबंदन कपास की खेती के लिए जल का परबंदन होना भी बहुत जुरूरी होता है क्योंकि अगर बारिस जादा हो जाए तो खेत में पानी ठटा हो जाता है जिससे खेत में जादा विमारी आ सकती है इसलिए जल का परबंदन भी होना बहुत जुरूरी होता है क्योंकि कपास की खेती के लिए निराए गुडाई पहली नुराई गुड़ाई अंगुण के 15 से 20 या 20 से 25 दिन के बाद करने चीए वहीं ये दी फसल में इसे चाहिए जुर्त पड़ रही है तो अलकी से चाहिए करने चीए इससे कीट वर रोगासर कम रहता है यह अच्छे पैदावार होती है कपास की फसल में लगने वाले प्रमुक केट गुलाबी सुन्डी कपास की फसल के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्मन केट है तो वह गुलाबी सुन्डी है जो अपना पूरा जिन उसके पुद्दे पर बिताता है यह कपास के छोटे पुद्दे कली वह फूल को नुकसान पुचागर फसल को नश्च कर देता है इसका प्रकोफ हर साल होता है इसका परभंदन इसके नियंतरन के लिए कोरो मंडल के कीट नासक फिंडाल 50% इसी का छिटकाव करे फिंडाल एक भू आयामी किट नासक है यह कीड़ी पर लंबे समतक नियंतरन रखता है इसके लावा इसमें तेज दिकी गंद होती है जो वह फिंडाल के बारे में दिक चानकारी के लिए अपने नश्दीक की डोक्टर से संप्रक करे इसके लावा यह पाइटो टॉनिक प्रभाव से यूकत है जिसमें कीड़ों को तुरुन यह लंबे समतक कार्या करना की समद्ध यह सपेद मकी के सभी चोड़नों जैसे अंडा निफ वैसे को एक बार में समाधान उप्रलप्त करवाता है इसकी परतियं कड़ 400-500 मिलिमेटर की मातरा की जूट पड़ती है यह बैद कॉमल किट होता है जो दिखने में मट मेले रंगा होता है महू किट कपास की पत्यों को खुरुच कर उसका रंग चूश लेता है इसके बाद पत्यों पर एक चिपशपा पदा छोड़ देता है परबंधन इस किट की रोक थाम के लिए कोरो मंडर की फिनियो किट नासक का छुटकाव करे या किट नासक किटों को तुर्ण तो लंबे समय तक नश्ट करने में कारागर है तेला किट काले रंगा या किट पोदों की पत्यों को खुरुच कर उसका रस पी जाता है इसकी रोक थाम के लिए फिनियो किट नासक का प्रियोग करे या रस चुट कीट है जो कि कपास की फचलों को अतर्दिक नुक्सान पुचाता है इसकी रोक थाम के लिए फिनियो किट नासक का ही प्रियोग करे रामत सर या देखने में पांच बुजाई और पीले रंगा हुटता है इस किट के आंकों के पंकों पर कालना दबा पाया जाता है जो कि कपास की सिसुएं वशक अवस्ता में पत्यों का रश चूचता है जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है परबंदन इस किट के परबंद के लिए पूरे खेत में परतियां कर दस पीले परपंज लगाना चीए इसके लाव पांच मिलिमेटर नेम तेल को एक मिलिमेटर टिन्नु पॉल या